ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। एक बार फिर से मैं उपस्थित हो चुकी हूँ एक नए वीडियो के साथ। आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए Pick A Card Reading लेकर आई हूँ। जी हाँ दोस्तों, हमारे इस रीडिंग का आनंद लें, क्योंकि आज मैं आप सभी को बताने वाली हूँ विधाता ने आपकी किस्मत में क्या लिखा है, जो आपको मिलकर ही रहेगा और वो आपके भविष्य के लिए बेहतर रहेगा। आपके सामने स्क्रीन पर दो बटरफ्लाई यानी दो तितलियां दिख रही होंगी। पहली तितली स्काई कलर की है यानी आसमानी कलर की है और दूसरी तितली पिंक कलर की है यानी गुलाबी रंग की है। तो I hope आप लोग समझ चुके होंगे कि आपको क्या करना है। आपको इन दो तितलियों में से जो भी ज़्यादा अट्रैक्ट करे यानी जो भी ज़्यादा आपको पसंद आए वो आप चुनें, वो आप सेलेक्ट करें और उसके बेसिस पर मैं आपको बताने वाली हूँ आपके भविष्य में क्या है। यह एक टाइमलेस रीडिंग है गाइस, तो पहले ही आप सभी को मैं बता दूं, ये जब भी आपके स्क्रीन पर आएगा आपको दिखेगा, तो आपको विधाता आपकी किस्मत में क्या लिखे हैं ये बताने के लिए ही यह स्क्रीन पर लाएंगे। तो कृपया करके ध्यानपूर्वक पूरे ध्यान करते हुए किसी एक बटरफ्लाई को यानी किसी एक कार्ड को चुनें, इसी में आपकी किस्मत के राज छुपे हैं। जी हाँ, और मुझे लगता है कि आप लोग समझ गए होंगे कि इन दो बटरफ्लाई में जिस भी बटरफ्लाई से आप कनेक्टेड फील हो, जो भी बटरफ्लाई आपको ज़्यादा अट्रैक्ट करे, बस वही आपको सेलेक्ट करनी है और आप सभी ने सेलेक्ट कर लिया होगा। तो चलिए बिना किसी देरी के अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि विधाता ने आपकी किस्मत में क्या लिखा है। जिन्होंने भी स्काई कलर की बटरफ्लाई यानी आसमानी रंग की तितली को सेलेक्ट किया है, उनकी रीडिंग बहुत ही खूबसूरत आई है। जी हाँ, आपके लिए विधाता ने खासकर आपकी किस्मत में बहुत सारा गुड लक, बहुत सारा धन और साथ ही ढेर सारी खुशियां लिखी हैं। जी हाँ, आप एक मेहनती इंसान हैं, पर इसके साथ ही किस्मत भी आप पर मेहरबान रहेगी। आप अपने मेहनत के दम पे बहुत कुछ हासिल करेंगे। आपकी डेस्टिनी में वो आपको हर कुछ मिलेगा जो भी आप दिल से चाहते हैं, जिनके लिए आप बहुत दिनों से संघर्ष कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं। विधाता आपको blessing दे रहे हैं, यानी विधाता अपना कृपा दृष्टि आप पर बनाए हुए हैं। आपको बहुत ही अच्छा जीवन साथी प्राप्त होगा और अगर आपके लाइफ में लाइफ पार्टनर है तो कहीं ना कहीं आपको भरपूर स्नेह देगा, साथ देगा, आप पर विश्वास बनाए रखेगा। जी हाँ, आपके किस्मत में आपको ढेर सारा धन प्राप्त होगा, आपकी किस्मत में आपको ढेर सारी खुशियां प्राप्त होगी। जो भी आप चाहते हैं, मेहनत के साथ आप आगे बढ़ें, विधाता आपको अपना आशीर्वाद देते हुए नजर आ रहे हैं। और आशा करती हूँ जिनको भी हमारी ये रीडिंग पसंद आई होगी वो कमेंट सेक्शन में अपनी पॉजिटिव क्लेम करते हुए जरूर ये आशीर्वाद यानी ये blessing एक्सेप्ट करें। अब हम पाइल नंबर टू पर चलते हैं, यानी जिन्होंने भी पिंक कलर की बटरफ्लाई को सेलेक्ट किया है, यानी जिन्होंने भी गुलाबी रंग की तितली को सेलेक्ट किया है, उनके तकदीर में, उनकी किस्मत में विधाते ने क्या लिखा है ये जानते हैं। तो आइए बिना किसी देरी के पाइल नंबर टू यानी पिंक कलर के बटरफ्लाई जिन्होंने सेलेक्ट किया है उनकी किस्मत के बारे में हम आपको बताते हैं। जिन्होंने भी पिंक कलर की बटरफ्लाई यानी सेकंड पाइल को चूज किया है, सेलेक्ट किया है, आपके नसीब में विधाता ने बहुत ही कुछ नया और बहुत ही कुछ अनोखा लिखा है। जी हाँ, सबसे पहले तो आपको मैं बता दूं कि आप बेहद ही इंटेलिजेंट पर्सन हैं। इसके साथ ही आप बहुत ही इंट्यूटिव हो। जी हाँ, आपको हर चीज़ की नॉलेज है, आपको पहले ही आभास हो जाता है कि कुछ नया होने को है, कुछ अलग घटने को है आपके जीवन काल में। आपकी रीडिंग में एक बात निकलकर सामने में आई है कि आप में से बहुत लोग कुछ न कुछ मैनिफेस्ट करते हुए नज़र आ रहे हो, कुछ न कुछ पुरानी विश है जो आप चाहते हो कि ईश्वर आपकी विश पूरी करे। तो मैं आपको बता दूं कि आपकी कोई पुरानी विश जो आप बहुत समय से मैनिफेस्ट कर रहे हो वो विधाता पूरी करने वाले हैं। जी हाँ, बस आपको अपने ऊपर और विधाता के ऊपर विश्वास बनाए रखना है। जी हाँ, कोई भी चीज़ पूरी होने में वक्त लगता है। जब आप ईश्वर पर विश्वास रखते हो तो ईश्वर उसे जरूर पूर्ण करते हैं। और मैं एक चीज़ बता दूं कि आप लोग बहुत ही इंट्यूटिव पर्सन हो, आप बहुत जल्द भाप लेते हो क्या यहाँ पर पॉजिटिव है, क्या यहाँ पर नेगेटिव है। आपके आसपास जो भी कुछ चलता है आप पहले ही भाप लेते हो और सतर्क हो जाते हो, जो कि आपके भविष्य के लिए बहुत ही उपयोगी रहेगा आपके लिए। आप बहुत ही इंटेलिजेंट पर्सन के रूप में उभर कर सामने में आ रहे हो। आप एक रहस्यमय व्यक्ति हो। आप में से बहुत लोग कैरियर के प्रति फोकस्ड नज़र आ रहे हो, जो आपके भविष्य के लिए बहुत ही बेहतरीन रहेगा। जी हाँ, आपका कैरियर बहुत ही अच्छा दिख रहा है। आप में से जो कोई भी हमारी ये रीडिंग देख रहे हैं या सुन पा रहे हैं, उनमें से जिन्होंने भी पिंक कलर की बटरफ्लाई यानी सेकेंड पाइल को चूज किया है, मैं आप सभी को बता दूं, इनमें से बहुत लोग tarot card reading क्षेत्र में हैं। जी हाँ, जो भी tarot card reader हैं वो बहुत नज़दीकी समय में नाम पैसे कमाने वाले हैं। जी हाँ, नेम फेम सक्सेस आपको मिलने वाली है नज़दीकी समय में, क्योंकि विधाता आप पर मेहरबान है। उसके बाद कुछ लोग इनमें से आर्टिस्ट के रूप में भी उभर कर सामने में आ रहे हैं। कुछ लोगों के अंदर अच्छे और बुरे को जानने की, समझने की कला है, जो आप सभी के लिए नज़दीकी समय में बेहद ही उपयोगी साबित होगी। एक चीज़ मैं और बता दूं, आप लोगों के साथ अगर किसी ने बुरा व्यवहार किया है तो नज़दीकी समय में आपको आपके समक्ष ये देखने को मिल जाएगा कि जिसने भी बुरा किया है आपके साथ, उसके साथ भी बुरा होगा, और जिसने आपके साथ अच्छा व्यवहार किया है नज़दीकी समय में आपको यह भी देखने को मिल जाएगा कि उस व्यक्ति के साथ कुछ न कुछ अच्छा होगा और जिसकी वजह वो आपको मानेगा। तो इसीलिए आपको मैं सबसे पहले बधाई देती हूँ, क्योंकि नज़दीकी समय में आपको ईश्वर सफलता दिलाएंगे। आपको हर क्षेत्र में जो भी विश पूर्ण होने की आप प्रतीक्षा कर रहे हैं, ईश्वर आपकी जल्द ही वो विश पूर्ण करने वाले हैं। बस आप पॉजिटिव रहें, सकारात्मक सोचें, विधाता के आशीर्वाद को आप एक्सेप्ट करें। विधाता आपको blessing देते हुए नजर आ रहे हैं। आशा करती हूँ आप सभी को हमारे द्वारा ये pick a card reading जरूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो उपयोगी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें इस तरह की यूजफुल वीडियो के लिए, और कमेंट सेक्शन में पॉजिटिव क्लेम करते हुए blessing को जरूर एक्सेप्ट करें।